जय श्री कृष्णा, आप सभी को aghan Purnima की हार्दिक शुभकामनाएं। अगहन यानी कि मार्गशीर्ष मास पूर्णिमा का सनातन धर्म में विशेष महत्व है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने के बाद दान देने की परंपरा है। साथ ही पूजा, जप, तप आदि भी किया जाता है। पूर्णिमा तिथि के दिन जगत के पालनहार भगवान श्री नारायण की विधि विधान से पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यता है कि पूर्णिमा तिथि के दिन सभी नदियों के जल में देवी देवताओं का वास होता है, इसलिए पवित्र नदियों के जल से स्नान करने पर जन्म जन्मांतर के पापों का नाश हो जाता है और अंत में मोक्ष मिल जाता है। इस बार की जो पूर्णिमा है बहुत ही विशेष होने वाली है, क्योंकि अगर ज्योतिषियों की बात करें तो मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर शुक्ल योग और भद्रावास योग का निर्माण हो रहा है। इन योगों में भगवान विष्णु की पूजा करने से अक्षय फलों की तो प्राप्ति होती ही है, जीवन की सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। तो आइए आपको बताते हैं इस बार पूर्णिमा की तिथि, शुभ मुहूर्त और इस दिन रहने वाले शुभ योगों के बारे में। इस बार पूर्णिमा तिथि की शुरुआत होगी 26 दिसंबर मंगलवार की सुबह पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से और समाप्ति होगी 27 दिसंबर बुधवार की सुबह छह बजकर तीन मिनट पर। क्योंकि सनातन धर्म में उदया तिथि मान्य होती है, तो ऐसे में 26 दिसंबर मंगलवार के दिन ही पूर्णिमा का स्नान, दान और व्रत रखा जाएगा। जो लोग सत्यनारायण भगवान का व्रत रखते हों या कथा पढ़ते या सुनते हों तो उन्हें भी 26 दिसंबर को ही पूर्णिमा का या सत्यनारायण भगवान का व्रत रखना चाहिए। इस दिन चंद्रोदय होगा शाम पाँच बजकर छह मिनट पर, क्योंकि पूर्णिमा तिथि को चंद्र देवता की पूजा भी अनिवार्य रूप से की जाती है। चंद्र देवता की पूजा किए बिना या शाम को चंद्र देवता को अर्घ्य दिए बिना ये उपवास अधूरा माना जाता है। तो आप शाम को चंद्रोदय के समय के बाद से कभी भी अपना उपवास खोल सकते हैं। यदि आसमान में चंद्रमा ना भी दिखाई दे तो भी आप पूर्व दिशा की ओर मुंह करके चंद्र देवता का ध्यान करते हुए भी चंद्र देवता को अर्घ देकर, धूप दीप दिखाकर इसके बाद अपना उपवास शुद्ध सात्विक भोजन से या खीर का भोग पहले चंद्र देवता को लगाकर उसी को प्रसाद रूप में ग्रहण करके खोल सकते हैं। पूर्णिमा तिथि पर इस बार सारा दिन शुक्ल योग रहेगा, जो कि 27 दिसंबर को देर रात तीन बजकर बाईस मिनट तक होगा और इसके बाद में ब्रह्म योग का संयोग बन रहा है। ज्योतिष शुक्ल योग को बहुत ही शुभ मानते हैं। इस योग में भगवान श्री नारायण की पूजा करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है और इस दिन भद्रावास योग भी बन रहा है। इस योग का निर्माण संध्याकाल शाम पाँच बजकर इक्यावन मिनट तक होगा। अगर ज्योतिषियों की माने तो इस दौरान भद्रा स्वर्ग में रहेगी, यानी भद्रा का वास स्वर्ग में रहेगा। और धार्मिक मान्यता है कि भद्रा के स्वर्ग या पाताल में वास करने के दौरान पृथ्वी पर उपस्थित सभी समूहों का कल्याण होता है। और जो भद्रा के समय आप अशुभ बातों का विचार करते हैं कि भद्रा के समय पूर्णिमा की पूजा नहीं करनी चाहिए या इस दौरान व्रत नहीं खोलना चाहिए, तो ऐसा नहीं होगा। आप इस समय भी अपना उपवास खोल सकते हैं।
पूर्णिमा के दिन किसी पवित्र नदी में आप स्नान करें और स्नान करने के लिए ब्रह्म मुहूर्त का समय बहुत ही उत्तम माना जाता है। अगर ऐसा करना संभव ना हो तो आप सूर्योदय से पहले घर पर भी गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इसके बाद सूर्य देवता को अर्घ देकर भगवान लक्ष्मी नारायण की पूजा करें। भगवान को पीले रंग के फूल, पीले रंग की मिठाई अर्पित करें और सत्यनारायण भगवान की कथा का पाठ करें। सत्यनारायण भगवान की कथा का पाठ करने के लिए दोपहर का समय उत्तम माना जाता है। दिन भर व्रत रखें और इस दौरान आपसे जितना भी हो सकता हो उतनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ ना कुछ दान जरूर करें। गर्म वस्त्रों का या मौसमी फलों का, मौसमी सब्जियों का दान करना चाहिए। आंवले का, बेर का आप दान कर सकते हैं। जूते चप्पल खड़ाऊं का या धार्मिक पुस्तकों का दान करना भी आज के दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। दिन भर उपवास रखने के बाद शाम को चंद्रोदय होने पर चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद आप अपना उपवास खोल सकते हैं। आज के दिन सुनी जाने वाली कथा भी हमारे चैनल पर सुनाई जाएगी। साथ ही श्री सत्यनारायण भगवान की कथा भी यदि आप सुनना चाहते हो तो पूर्णिमा के दिन आप हमारे चैनल पर इन दोनों कथाओं को सुन सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हो सके तो शेयर भी जरूर कीजिएगा।